नमस्ते मित्रों, मैं राव चोदरी, आप सभी का स्टुडेंट एक्टिविटी बोर्ड यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज हम लोग हिंदी विशे की छह कक्षा की सेमिष्टर सेकंड का इकाई चार पुस्तक हमारी मित्र के सभी सवाल जबाब स्वाध्य के प्रश्ण उत्तर पढ़ेंगे, समझेंगे तो चलो दोस्तों देखते हैं स्वाध्य प्रश्ण क्रमांग एक निम्नलेकित प्रश्णों के उत्तर दिजिए इस प्रश्ण में हमें तीन अलग अलग प्रकार के प्रश्ण दी हुए है वो देखते हैं प्रश्ण एक पत्र कब और कहा से लिखा गया है उत्तर पत्र 4 अगस्त 2011 को 195 उमियानगर सोसाइटी मुद्रा जिलकस से लिखा गया है प्रश्ण दो पत्र किसने किसको लिखा है उत्तर पत्र पूजन ने मित्र मनोच को लिखा है प्रश्ण तीन पत्र किस विशय के बारे में लिखा गया है उसका उत्तर है पत्तर पुस्तोकों के महत्व के बारे में लिखा गया है प्रश्ण दूसरा देखते है अपने घर कोई पुराना या नया पत्तर ढुणिए और उसे देख कर नीमन लिखीत प्रश्णों के उत्तर दीजिये या लिखिए अपने घर पे जो भी कोई पुराना या नया पत्र होगा वो हमें डुणना है और उसमें से हमें प्रश्णों के नीचे दिये हुए प्रश्णों के उत्तर देने है तो पहला प्रश्णा पत्र किसने लिखा है अभी या पर जो प्रत्र है उसमें से जो उत्तर है वो देखते ह यह पत्र रोहित पटेल ने लिखा है, आपका अलग हो सकता है, जो भी पत्र आपके पास पुराना पड़ा होगा, वहाँ से हम लोग या आप लोग उत्तर लिख सकते हो, दुसरा प्रश्ना है, पत्र क्यों लिखा गया है, अभी इस पत्र में संदर्ब क्यों क्या है, वो प्रस्ट रहने के उपाय बताने के लिए लिखा गया है प्रशन तीन पत्र कौन से दिनां को लिखा गया है यह पत्र जो है लिखा हुआ वह 13 अगस्त को है तो 13 अगस्त 2008 को लिखा गया है यह उसका जबाब आएगा उसके बाद तिसरा प्रश्ण है प्रश्ण क्रमांकतीन पत्र भेजने के लिए आम तोर पर पोस्ट कार्ड अंतर देशिय पत्र या लिफापा इस्तमाल किया जाता है डाक घर जाकर इनके मुल्य का पता किजिए यह भी पता किजिए कि इनमें क्या अंतर होता है सर्वसाधरन तीन प्रकार के हमें पत्र देखने को मिलते हैं एक तो पोस्ट कार्ड होता है और सिंपल कार्ड होता है दुसरा अंतरदेशिय पत्र होता है और तिसरा लिफापा के सुरूप में हमें चिट्टी डालकर पत्र बेश सकते हैं तो इनके मुल्य अलग-अलग है, पोस्ट कार्ड, अंतर देशिय कार्ड, या पत्र और लिफापा, इनकी जो मुल्य है, कीमत है, वो अलग-अलग है, तो हमें डाक घर पे जाके उनका पता लगाना है, तो देखते हैं, और इनमें अंतर क्या है, वो भी देखते हैं, पहला है पोस्ट कार्ड खुला होता है इसमें लिखने के लिए अधिक जगह नहीं होती और इसका मुल्य पचास पैसे है अभी शायद इसकी किमत बढ़ गए होगी मुल्य एक रुपया हुआ होगा ठीक है दुसरा प्रश्ण है दुसरा कार्ड या पत्र है अंतर देशिय पत्र इसे लिखने के बाद तीन और से मोड़ कर बंद किया जाता है यब ये कर सकते हैं इसका उपयोग केवल अपने देश में ही हो सकता है इसलिए इसको अंतर देशी या पत्र का जाता है कि अपने देश के अंदर ही इसको भेज सकते है दूसरे देश के लिए हम लोग भेज नहीं सकते और इसका मुल्य दो रुपिया पचास पैसे है अलग कागच पर पत्र लिख कर और उसे मोड कर लिफापे में रखा जाता है इसमें पत्र सुरक्षित रहता है लिफापे पर पत्र के अलावा प्राया बहने अपने दूर रहने वाले भाहियों को राखी बेशती है मतलब लिपापे का उपयोग पत्र के साथ साथ अलग-अलग चीज भेजने के लिए भी हम लोग करते हैं इसका मुल्य पाच रुपए है इसका मुल्य में पाच रुपए देना होगा चौता प्रश्ण देखते हैं प्रश्ण क्रमांकचार अपने आसपास की किसी भी घटना का वर्नन करते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिये जैसे की नदी में बाड़ आना ये एक उदारन तोर पर है परंदू अपने आसपास की जो भी घटना घटती है उसका हमें पत्र के नमुने के अनुसार पत्र लिखना है यहाँ पर एक पत्र नमुना के सोरुप में दिया हुए है देखिए 208 पहले पता लिखना है 208 साईदर्शन उधना सुरत उसके बाद पिनकोल लिखना है 49-42-10 उसके नीचे तारीक लिखनी है 19 दिस्टमबर 2022 प्रियम इत्र धनन जय सप्रेम नमस्ते तुमारा पत्र मिला तुमारी बहन की बिमारी की बात जानकर दुख हुआ उसे खाने पीने में सावदानी रखनी चाहिए मुझे विश्वास है कि वो जल्दी ही अच्ची हो जाएगी कल रात अमारे मुहले में शौर्ट सर्किट के कारण एक मकान में आग लग गई शुरू में किसी को कुछ पता न चला घर के लोग सोहे हुए थे अच्चानक धुआ उठने लगा और बदवू आने लगी तो लोग जाग गए कुछ ही देर में काफी लोग वहाँ जमा हो गए मैं भी वहाँ पहुच गया यह तो अच्चा हुआ कि फायर ब्रिगेड की गाड़ी जल्दी आ गई और कुछ ही देर में आग भुज गई मामूली नुकसांस के सिवा कोई भी बड़ी हानी नहीं हुई सचमुच ऐसी घटनाएं बड़ी दुर्बाग्य पूर्ण होती है बाकी सब कुशल है तुम्हारे माता पिता को मेरा प्रणाम तुम्हारा मित्र राजेश इस प्रकार यह हमें पत्र लिखना है इस प्रकार हमें यह पत्र लिखना है ओके दोस्तो इकाई नंबर एक इतनी शक्ती हमें देना दाता इस कावे के सभी MCQs नीचे डिस्क्रिप्शन डॉक में जो लिंक दी हुई है वहाँ पे आप देख सकते हो मित्रो वीडियो पसंद आए तो जरूर शेर करना लाइक करना और सब्सक्राइब करना धन्यवाद